नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 14 भारत की सांस्कृतिक एकता। निराली हिंदी पाठ्यपुस्तक की बुक बच्चों मेरे चैनल पर अपलोड हो चुकी है। कक्षा आठवीं की बुक की प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आइए इस पाठ को समझते हैं। पाठ की वर्डिंग थोड़ी सी आपको लगेगी क्लास एट के अकॉर्डिंग डिफिकल्ट, लेकिन आप धीरे धीरे पूरे चैप्टर को ध्यानपूर्वक सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। भारत की सांस्कृतिक एकता। प्रस्तुत पाठ में भारत की सांस्कृतिक एकता के बारे में बताया गया है। आइए पाठ पढ़ने से पहले इसके बारे में संक्षेप में जानें। किसी भी देश की समृद्धि एवं विकास के लिए उसकी सांस्कृतिक एकता आवश्यक होती है। यानी कि अगर किसी देश का विकास करना है, उन्नति करनी है, तो सबसे पहले देश के लोग, उनमें एकता होनी बहुत जरूरी है। और सांस्कृतिक एकता ही वह आधार है जिस पर उस देश में रहने वाली विभिन्न जातियां और संप्रदाय, यानी कि अलग-अलग धर्मों के और जातियों के लोग एक राष्ट्र के रूप में एकबद्ध रहते हैं, यानी कि एक होकर रहते हैं। ये एकता ही राष्ट्र प्रेम, अखंडता यानी कि एकता और राष्ट्र के विकास के लिए चेतना जगाती है। चेतना मतलब कॉन्शियसनेस। भारत एक विशाल देश है जिसमें अनेक जातियां, धर्म, सामाजिक रीति रिवाज। अब सोचो, भारत एक इतना बड़ा देश है, हर एक राज्य के अपने अपने धर्म हैं, हर राज्य में अलग अलग रीति रिवाज और उनके अलग त्योहार चलते हैं, भाषाएं अलग चलती हैं, पहनना ओढ़ना अलग चलता है, खान पान अलग चलता है। तो इन सब भिन्नताओं के होते हुए भी भारत हमेशा से एक भावात्मक एकता में बंधा हुआ है। इस एकता का कारण क्या है कि भिन्नता होते हुए भी सांस्कृतिक एकता है। संस्कृति लेवल पर हम सब एक हैं, अनेकता में एकता, यही तो है भारत की विशेषता। आइए अब पढ़ते हैं आगे। सबसे पहले हमें बताया गया है कि राष्ट्रीयता का आवश्यक उपकरण क्या है, तो हमारा देश। देश राष्ट्रीयता का एक आवश्यक उपकरण है। उपकरण क्या होता है? जैसे आप कंप्यूटर में डिवाइसेस पढ़ते हो ना, वैसे ही हमारी राष्ट्रीयता का एक आवश्यक डिवाइस, औजार हमारा देश है। भारत भूमि की नदियों के प्रवाह को, यानी कि भारत भूमि पर बहने वाली जितनी भी नदियां हैं उनकी जो भी गति किसी भी डायरेक्शन में जा रही है उसको प्राकृतिक विभाजन रेखाएं बतलाकर हम कहते हैं कि यहाँ पर जो है चेनाब नदी है, यहाँ पर है ब्यास नदी, तो हम विभाजन के तौर पे अलग-अलग कर देते हैं देशों को, राज्यों को। भाषा, धर्मों, रीति रिवाजों के भेद को हम आधार बना लेते हैं और हमारी राष्ट्रीयता के विचार को खंडित करने के लिए हमारे कुछ हित चिंतक यानी कि वेल विशर्स इस देश को देश ना कहकर एक उपमहाद्वीप कहते हैं, यानी कि सब कॉन्टिनेंट कहते हैं कि ये भारत देश एक उपमहाद्वीप है। हमारी राष्ट्रीयता को चुनौती देने के कारण उत्तर दक्षिण, अवरण स्वरण, अवरण होता है रंगहीन और स्वरण होता है जहां समान रंग के लोग रहते हों। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, जैन के भेद खड़े कर देते हैं लोग यहां पर और हमारी मिली जुली इकाई को, यूनिट को हानि पहुंचाने की कोशिश करते हैं। भाषा का भी बवंडर कई बार उठाया गया, झगड़ा उठाया गया भाषा को लेकर, ताकि आपसी झगड़े शुरू हो जाएं, भेदभाव शुरू हो जाए और हम भारतीयों की शक्ति जो है वो नीचे गिर जाए, डिक्लाइन हो जाए और विदेशी शासक जो है हमारे ऊपर राज कर सके, उनका अटल राज्य बना रहे। तो पहले पैराग्राफ में आपने क्या-क्या पढ़ा कि देश जो है वो राष्ट्रीयता का एक आवश्यक उपकरण है, साधन है और भारत भूमि में बहने वाली बहुत सारी नदियां हैं और भारत भूमि पर बहने वाली नदियों के प्रवाह को अलग-अलग विभाजन रेखाएं बताई जाती हैं। भाषा, धर्म, रीति रिवाज अलग-अलग हैं और कुछ वेलविशर ऐसे हैं जो हमारे देश को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी हम सब एक यूनिट हैं मिलजुल कर। कई बार लोग भाषा को, लैंग्वेज को लेकर भी लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं ताकि हम भारतीयों की शक्ति जो है वो क्या हो जाए, कम हो जाए और विदेशी शासक आकर हमारे ऊपर राज्य कर सके। दूसरे पैराग्राफ में क्या बताया गया कि अलग-अलग देश हैं, उन देशों में अलग-अलग भाषाएं भी बोली जाती हैं, अलग-अलग डिफरेंसेस हैं, उन डिफरेंसेस के बावजूद वे देश किस तरह भिन्न-भिन्न राष्ट्र बने। आइए देखें। पहले तो प्राय सभी देशों में जाति, भाषा और तो सभी देशों में जातियों के नाम पर, भाषाओं के नाम पर या धर्मों के नाम पर भेदभाव पाया ही जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे पहले उन्होंने बात की कि वहां बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन एक सेंटर की भाषा जो सब लोगों को मिलाए हुए है। स्विट्जरलैंड में जर्मन, फ्रांसीसी और इटली यानी कि इतालवी तीन भाषाएं बोली जाती हैं, फिर भी एक सुसंगठित राष्ट्र है, मिला जुला राष्ट्र है। इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया एक भाषा भाषी होते हुए भी भिन्न भिन्न राष्ट्र हैं, भाषा एक ही बोली जाती है फिर भी। जिस देश में भेद नहीं यानी कि डिफरेंशिएशन नहीं है, उसकी इकाई है शून्य, यानी कि गणित शास्त्र की जो यूनिट है उसकी तरह दरिद्र इकाई है। संपन्नता भेदों में ही है, जो डिफरेंस पाए जाते हैं उन डिफरेंसेस में कहते हैं क्या है हमारी संपन्नता, यानी कि हमारी प्रोग्रेस। किंतु भेद इतने नहीं होने चाहिए, अंतर इतना भी ना हो कि उनमें सामंजस्य ना रहे, कि लगे ही ना कि ये लोग एकता में बंधे हुए नहीं है। ठीक है, क्लियर हो गया सेकंड पैराग्राफ की अलग-अलग देश हैं, उन देशों में भी विभिन्नताएं हैं, लेकिन विभिन्नताएं इतनी भी नहीं होनी चाहिए कि लगे ही ना कि देश जो है एकता में बंधे हुए नहीं है।
अब एग्जाम्पल लिया केंचुए का। वैसे तो केंचुआ भी एक इकाई है और केंचुए के आंख होते हैं, कान होते हैं, नाक होते हैं, हाथ पैर होते हैं, लेकिन कोई भी डिफरेंस नजर नहीं आता। उसका सिर्फ स्पर्श ही सारी ज्ञानेंद्रियों का प्रतिनिधित्व कर देता है, यानी कि सारे सेंसेशनल पॉइंट्स जो हैं उनके जो केंचुआ है सारे सेंसेशनल पॉइंट पर इकाइयां सारी हैं उसके शरीर में, आंख भी है, कान भी है, नाक भी है, लेकिन जैसे ही छू लेता है किसी को तो सारी ज्ञानेंद्रियों का प्रतिनिधित्व सिर्फ केंचुए की वही इकाई कर देती है। किंतु क्या उसका जीवन संपन्न कहा जाएगा? लेकिन हम क्या उसके जीवन को फुलफिल कहेंगे? मनुष्य अपने अवयवों के, यानी कि जो भी मनुष्य के अंग हैं, कंपोनेंट्स हैं, उनके बाहुल्य, अधिकता और उनके समायोजन, उनको इकट्ठा करना, उनको जोड़ने के कारण जीवधारियों में सबसे ज्यादा विकसित और श्रेष्ठ सिर्फ मनुष्य ही गिना जाता है। भेदों के अस्तित्व से इंकार करना, यानी कि बहुत सारे अंतर हैं, इन अंतर होने के बावजूद, यानी कि इन अंतरों के मौजूदगी के बावजूद इनसे इंकार करना मूर्खता होगी और उनकी उपेक्षा, निगलेक्ट कर दें तो अपने आप को धोखा दे रहे हैं हम। हमारे समाज में भेद और अभेद दोनों हैं। कुछ लोगों ने स्वार्थवश यानी कि सेल्फिश होकर हमारे भेदों को ज्यादा विस्तार दे दिया, जिससे हमारे देश में फूट की बेल पनपी, यानी कि लोग आपस में लड़ने लग पड़े। इस भेद नीति से उनका उल्लू सीधा हो, उन्होंने इसलिए चाहा कि हम इन लोगों में फूट डालेंगे तो अपना मतलब निकल आएगा। हमारे अभेदों की उपेक्षा की गई, यानी कि जो हमारे अंतर हैं उनकी पूरी तरह अवहेलना कर दी गई और उनको नगण्य समझा गया, यानी कि उन्हें जीरो। इससे हीनता की, हम लोगों को तुच्छ समझा गया, छोटे लोग, ऐसी मनोवृत्ति पैदा कर दी गई, यानी कि मन की स्थिति हमारी ऐसी कर दी। देश की नदियां, उनको विभाजन रेखाएं कह दिया। हमारी भूमि को क्या कहा? उर्वरा, उपजाऊ और शस्य श्यामला बनाती है, फसलों से हरी भरी बनाती है। हमारी भौगोलिक इकाई हिमालय पर्वत और सागर से है, उसे छिन्न भिन्न किया गया, उसे तोड़ने की भी कोशिश की। इसमें कुछ राजनीतिक स्वार्थ भी सहायक हुए, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज इनका फायदा उठाती हैं। प्राचीन काल में राष्ट्रीयता की धारा अबाधित तो नहीं रही। कह रहा पुराने समय में अगर देखा जाए तो राष्ट्रीयता की जो धारा है अबाधित क्या होता है, बिना बाधा के वो रन होती रही, लेकिन आंतरिक द्वेष जो बीच में घृणा द्वेष पनपे, भारतवासी एक छत्र एक छाया के नीचे सार्वभौम राज्य से अपरिचित नहीं थे, यानी कि पूरी पृथ्वी से संबंध रखने वाले राज्य से अपरिचित नहीं थे भारतवासी। राजसूय, अश्वमेध यज्ञ ऐसे ही राज्य की स्थापना के ध्येय से किए जाते थे कि एक अच्छा राज्य स्थापित हो जाए। राजनीति की अपेक्षा, मतलब राजनीति के कंपैरिजन में धर्म और संस्कृति मनुष्य के हृदय के ज्यादा निकट है। यद्यपि राजनीति का संबंध भौतिक सुख सुविधाओं से है, फिर भी जनसाधारण आम जनता जितना धर्म से प्रभावित होती है उतना राजनीति से नहीं होती। हमारे भारतीय धर्मों में बहुत सारे भेद है।
फिर भी उनमें एक सांस्कृतिक एकता है जो उनके अविरोध की परिचायक है, यानी कि उनका परिचय देती है। वही त्याग, वही तप, वही मध्यम मार्ग की संयमयी भावना, यानी कि लोगों में जो संयम की भावना है हिंदू, बौद्ध, जैन और सिख संप्रदायों में, वो एक जैसी है। एक धर्म के आराध्य यानी कि पूजनीय दूसरे धर्म में महापुरुष के रूप में स्वीकार किए गए। अब जैनियों के हैं महावीर, तो हम उन्हें महापुरुष के रूप में गिनते हैं। भगवान बुद्ध तो अवतार ही माने गए हैं। कलयुग कली, कलयुग कली प्रथम चरणे बुद्धावतारे कहकर प्रत्येक धार्मिक संकल्प में हम उनका पुण्य स्मरण कर लेते हैं। भगवान ऋषभ देव हैं, श्रीमद् भगवत गीता में परम आदर के साथ उनका जिक्र किया गया है। अब जैन धर्म ग्रंथों की बात करें तो जैनियों के धर्म ग्रंथों में भगवान राम और कृष्ण को तीर्थ कर नहीं तो उनसे एक श्रेणी नीचे का स्थान मिला है। अन्य हिंदू देवी देवताओं को भी उनके देवमंडल में स्थान मिला है। तो इस तरह बताया गया कि हर एक धर्म के ग्रंथों में किन किन का नाम किस किस रिस्पेक्ट में लिया गया है। भारत में उद्भूत यानी कि उपजे हुए प्राय सभी धर्म आवागमन में विश्वास करते हैं, आने जाने में। मैत्री, करुणा, मुदिता और उपेक्षा की शिक्षा, मित्रता की भावना, दया की भावना, प्रसन्न रहने की भावना, एक दूसरे से खुश रहने की भावना, या फिर किसी को निग्लेक्ट करने की शिक्षा, वो हिंदू, जैन और बौद्ध धर्मों में एक तरह से स्थापित है। स्वास्तिक चिन्ह है, ओंकार मंत्र है, हिंदुओं और जैनों में समान रूप से मान्य है इन दोनों की। कमल और हाथी और अश्वत्थ वृक्ष यानी कि पीपल का वृक्ष बौद्धों में और हिंदुओं में एक रूप से पूजनीय है, यानी कि अब सिमिलरिटीज क्या है दो दो धर्मों की वो बताई हैं। जैनों के अनुव्रत हिंदू धर्म के योग शास्त्र के यम और बौद्धों के पंचशील एक ही है। पारसी लोग जो होते हैं और हिंदुओं में अग्नि की पूजा समान रूप से मानी जाती है। येंदावेस्ता यानी कि पारसियों की बुक का नाम है, उनकी गाथाएं यानी कि कथाएं और वैदिक ऋचाओं में भाषागत समानता है। तो सिख गुरुओं ने हिंदू धर्म की रक्षा में योग ही नहीं दिया, वरन उसके लिए कष्ट भी सहे, अत्याचार भी सहे। उन्होंने विशेषकर गुरु नानक, गुरु गोविंद सिंह ने हिंदी में कविता की है। उनके धर्म ग्रंथों में राम नाम की महिमा गाई गई है। आपने कभी गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ा हो तो आपको पता हो, जपुजी साहब में धर्म ग्रंथों में राम नाम की महिमा गाई गई है। गुरु गोविंद सिंह ने चंडी यानी कि दुर्गा देवी का भी स्तवन किया है, स्तुति की है गुरु गोविंद सिंह ने। गुरु ग्रंथ साहिब में कबीर आदि महात्माओं की वाणी आदर के साथ सुरक्षित है। कबीर की वाणियां भी हैं, उनका नित्य पाठ होता है। सिखों के गुरु लोग हमारे संतों में सबसे आगे गिने जाते हैं और उनका आदर के साथ स्मरण किया जाता है, उन्हें याद किया जाता है। मुसलमान और ईसाई धर्म एशियाई धर्म होने के कारण भारतीय धर्मों से बहुत कुछ समानता रखते हैं। यूरोप से भी पहले ईसाई धर्म दक्षिण भारत में मिला है। कुछ लोगों का कहना है कि स्वयं ईसा ने भारत में शिक्षा पाई थी। दूसरों के प्रति वैसा ही व्यवहार करो जैसा तुम दूसरों से अपने प्रति चाहते हो। ईसा मसीह का यह कथन महाभारत के आत्मन प्रतिकूलानी परेशामना समाचारित का ही पर्याय है, यानी कि आत्मा को जो दुखदाई लगे वैसा आचरण दूसरों के साथ ना करो।
ईसाइयों की क्षमा और दया बौद्ध धर्म से मिलती जुलती है। ईसाई लोग जिस तरह क्षमा करते हैं या दया की भावना दिखाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि किसने किससे लिया, लेखक बता रहे हैं, परंतु इन मौलिक सिद्धांतों में हिंदू, बौद्ध, ईसाई धर्मों में समानता पाई जाती है कहीं ना कहीं। रोमन कैथोलिकों कैथोलिकों की पूजा अर्चना, यानी कि जो संत जैसे आपके सेंट वाले स्कूल्स होते हैं, उन्हें कैथोलिक बिशप कहा जाता है। उनकी पूजा अर्चना, धूप दीप, व्रत उपवास आदि हिंदुओं के समान है। मुसलमानों और ईसाइयों ने यहाँ की संस्कृति को प्रभावित किया, सबसे ज्यादा इफेक्ट किया तो मुसलमानों ने, ईसाइयों ने, और वे यहाँ की संस्कृति से प्रभावित भी हुए हैं। भारतीय सूफी कवियों ने वेदांत की भावभूमि को अपनाया और उनके ग्रंथों में हिंदू परंपराओं, कथाओं, विचारों, देवी देवताओं, प्रतीकों के समावेश हुए। यानी कि जितने भी ग्रंथ है, भारतीय सूफी कवियों ने क्या किया, हिंदू हिंदुओं की जितनी भी परंपराएं थी, जितनी भी उनकी कहानियां हैं, विचार हैं, देवी देवताएं हैं, प्रतीक चिन्ह हैं, उन सब के बारे में जानकारी अपनी किताबों में दी। तानसेन और ताज पर हिंदू मुसलमान समान रूप से गर्व करते हैं। पता ही होगा आपको तानसेन कौन थे, संगीत वाद्य वाद्यकार। जायसी, रहीम, रसखान जैसे कवियों के बारे में तो आपने सुना ही होगा। आदि अनेक मुसलमान कवि। अब रसखान जी हैं, मुसलमान कवि होते हुए भी कृष्ण की अर्चना करते थे। उन्होंने अपनी वाणी से हिंदी की रस्मियता बढ़ाई है। रसखान के सवैये तो सचमुच रस की खान है। सवैयों में कृष्ण के प्रति मुसलमान कवि हैं, लेकिन कृष्ण के प्रति उनका प्रेम, उनकी भक्ति अनूठी थी। प्राचीन काल में भारतीय धर्म और साहित्य ने राष्ट्रीय एकता का पाठ पढ़ाया है। सभी काव्य ग्रंथ, चाहे वो उत्तर के हों या दक्षिण के हों, रामायण और महाभारत को अपना प्रेरणा स्रोत बनाते ही रहे हैं। अब आप देख लो, अमेरिका वगैरह में देख लो, हमारी भगवत गीता, भगवत गीता का इतना प्रचलन है कि वहां के अंग्रेज जो हैं हमारे श्लोकों को इतने अच्छे से रट गए हैं, जबकि हमारे भारतीय लोगों को, यानी कि हमारे भारतीय बच्चों को संस्कृत का कोई श्लोक नहीं आता हुआ। संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश के अमान्य, आमनाय क्या होता है, पवित्र प्रथाएं, जो भी पवित्र प्रथाएं जो कस्टम चलते हैं, और काव्य ग्रंथ उत्तर दक्षिण में समान रूप से मान्य हैं। कालिदास का रघुवंश, भवभूति के उत्तर रामचरित में उत्तर और दक्षिण के प्राकृतिक दृश्यों का बड़ी रस्मीयता के साथ वर्णन किया गया। तो इन बुक्स में कवियों ने बहुत ही सुंदर तरीके से अपनी भारतीयता और संस्कृति को दिखाया है। हिंदू तीर्थाटन में धार्मिक भावना के साथ राष्ट्रीय भावना भी छिपी हुई है। जो तीर्थों पे जाते हैं लोग, एक धार्मिक भावना को साथ लेके जाते हैं, लेकिन साथ साथ राष्ट्रीय भावना भी होती है। शिव भक्त ठेठ उत्तर की गंगोत्री से जानवी यानी कि गंगा नदी के जल लाकर दक्षिणी सीमा के रामेश्वर महादेव का अभिषेक करते हैं। गंगा नदी से जल लेके आते हैं और रामेश्वर महादेव पर चढ़ाते हैं। उत्तर में बद्री केदार, दक्षिण में रामेश्वर, पूरब में जगन्नाथ, पश्चिम में द्वारकापुरी के तीर्थाटन में भारत की चारों दिशाओं की पूजा हो जाती है। तो भारत की सात पुरियां पवित्र हैं और मोक्ष देने वाली हैं।
इनकी यात्रा की जाती है, प्रातः स्मरण भी किया जाता है। और स्मरण किस चीज का किया जाता है, याद किया जाता है? इनके नाम क्या है? अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंतिका, द्वारावती। पूरा श्लोक इस प्रकार है। अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंतिका, पुरी, द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायिका। यानी कि श्लोक का सरल अर्थ क्या होता है कि अयोध्या है, मथुरा है, माया यानी हरिद्वार, काशी, कांचीपुरम, अवंतिका यानी उज्जैन, द्वारकापुरी, ये सातों मोक्षदायिनी पवित्र नगरियां यानी पुरियां हैं। ये सात शहर अलग अलग देवी देवताओं से संबंधित हैं। अयोध्या किससे संबंधित है? श्री राम से। मथुरा और द्वारिका श्री कृष्ण से, वाराणसी और उज्जैन शिव जी के तीर्थ है, हरिद्वार विष्णु जी और कांचीपुरम माता पार्वती से। तो इन सातों पुरियों से जुड़ी खास बात उन्होंने इस श्लोक के अंतर्गत आपको बता दी है। स्वामी शंकराचार्य ने भारत की चारों दिशाओं में अपने मठ स्थापित किए। मठ आपको पता है क्या होते हैं? जहां पर शिक्षा दी जाती है बच्चों को। उत्तर में ज्योतिर्मठ, दक्षिण में श्रृंगेरी मठ, पूर्व में गोवर्धन मठ और पश्चिम में शारदा मठ। ये भगवान शंकराचार्य की दिग्विजय के कीर्ति स्तंभ ही नहीं है, वरन भारत की एकता के परिचायक चिन्ह है, यानी कि भारत की एकता के बारे में दिखाते हैं। दक्षिण के अन्य आचार्यों के संप्रदाय अविरोध भाव से उत्तर में फले फूले विकसित हुए। बंगाल के चैतन्य महाप्रभु के संप्रदाय ने मथुरा वृंदावन में, आपने चैतन्य महाप्रभु का नाम सुना होगा, और आजकल एक छोटा बच्चा भी आ रहा है चैतन्य महाप्रभु के नाम से, जगह जगह जाकर कृष्ण भगवान का बहुत ज्यादा प्रचार करता है। अपनी शिष्य परंपरा स्थापित की। इन संप्रदायों के मंदिर बने और इनकी पूजा अर्चना ने उत्तर प्रदेश के जीवन और साहित्य को प्रभावित किया। हिंदी साहित्य गगन के सूर्य और शशि स्वरूप सूर और तुलसी दक्षिण के संप्रदायों से प्रभावित थे। यानी कि हिंदी साहित्य के अगर आकाश के सूर्य कहा जाए या चंद्रमा कहा जाए तो सूरदास और तुलसीदास को कहा जाता है। ये भी दक्षिण और उत्तर के संप्रदायों से प्रभावित थे। वे सब एकता के सूत्र प्राचीन थे, पश्चिम की सौगात नहीं थे, यानी कि कहीं बाहर से विदेशी वेस्टर्न कल्चर को लेकर नहीं आए थे। भाषा का प्रश्न आता है अब सबसे पहले तो उत्तर भारत की प्राय सभी भाषाएं संस्कृत से निकली हैं, उन सबके शब्दों में पारिवारिक समानता है। दक्षिण की भाषाएं भी संस्कृत से प्रभावित हुई, उन्होंने भी थोड़ी बहुत मात्रा में शब्दावली ग्रहण की, किसी ने थोड़ी किसी ने बहुत। उर्दू को छोड़कर प्राय सभी भाषाओं की वर्णमाला एक नहीं तो एक सी है, केवल लिपि का भेद है। मराठी और देवनागरी की लिपि तो एक ही है। संस्कृत की प्रतिष्ठित लिपि होने के कारण देवनागरी प्राय सभी प्रांतों में पहचानी जाती है। उर्दू का लिपि भेद होते हुए भी, यानी कि लिपि अलग है, तो हिंदी के साथ भाषा में साम्य है, यानी कि समानता है। भाषा की जमीन और व्याकरण प्राय एक से हैं। बेल बूटे फारसी अरबी के हैं, जो उनपे बेल बूटे मतलब भाषा की जमीन तो वही है, लेकिन उस पे जो बेल बूटे जो लताएं खिली वो फारसी अरबी अलग अलग भाषाओं की भी है। प्रेमचंद है, अश्क है, सुदर्शन है, इन्होंने हिंदी में भी लिखा, उर्दू में भी लिखा। तो भारत की प्राय सभी भाषाओं के साहित्य ने स्वतंत्रता की लड़ाई में योगदान किए, यानी कि इन सारे साहित्यकारों ने किसी ना किसी तरह अपनी रचनाएं लिखकर स्वतंत्रता की लड़ाई में भी योगदान दिया है। भाषाओं का भेद होते हुए भी विचारों की एक देयता रही, यानी कि बचा विचार सबका एक ही रहा, अपनी भारत भूमि से जुड़ा हुआ। भारत की विभिन्न भाषाओं के साहित्य का धूमिल इतिहास, यानी कि धुंधला इतिहास घुला मिला प्रतीत होता है, उसके बीच कोई अभेद्य दीवार नहीं थी। मीरा गुजराती और हिंदी में समान रूप से कवित्री मानी जाती है। मीरा के गीतों से बंगाल भी प्रभावित हुआ। भूषण की वाणी का महाराष्ट्र में भी आदर हुआ था। संत तुकाराम आदि महाराष्ट्र के संतों ने अपनी कविता में हिंदी को भी अपनाया। विद्यापति समान रूप से हिंदी, मैथिली, बांग्ला के कवि माने जाते हैं। कबीर दादू आदि संतों का व्यापक प्रभाव रहा। उन्होंने अपने एक तारे की तान में सारे भारत को बाँध दिए, यानी कि अलग अलग कवि हैं, उन्होंने सिर्फ़ एक भाषा को नहीं अपनाया, अलग अलग भाषाओं में अपनी रचनाएँ की और सारे भारत को बांधा। तुलसीकृत रामचरितमानस का मराठी और बंगला में भी अनुवाद हुआ। बांग्ला में सूरदास के भजनों को प्राय सभी प्रांतों के गवैयों ने अपनाया। बांग्ला का वंदे मातरम जनगण मन राष्ट्रीय गीत बन गया। वेशभूषा, रहन सहन और शक्ल सूरत में भेद होते हुए, यानी कि पहनना ओढ़ना लोगों का अलग अलग, रहना रहने का ढंग अलग अलग, शक्ल अलग अलग, सूरत अलग अलग, फिर भी भारतवासी अपने जातीय व्यक्तित्व से पहचान लिए जाते हैं। हमारा एक जातीय व्यक्तित्व है, जाति मतलब कास्ट। वह हमारी जातीय मनोवृत्ति, मन की स्थिति, जीवन में मानसा, जीवन जीने की इच्छा, रहन सहन, रीति रिवाज, उठने बैठने का तरीका, चाल ढाल, वेशभूषा, साहित्य, संगीत, कला में अभिव्यक्त होता है। विदेशी प्रभाव पड़ने पर भी बहुत अंशों में अशून्य बना हुआ है, यानी कि बहुत सारे विदेशी लोग आए अपनी प्रभुता हमारे ऊपर जमाने, लेकिन जमा नहीं पाए, फिर भी हमारा देश अखंडित अनब्रोकन ही रहा। वही हमारी एकता का मूल सूत्र है। तो बाबू गुलाब राय ने हमें इस पाठ में यही समझाने की कोशिश की है कि हमारे देश और समाज में भेद बहुत सारे हैं, कोई भी हमें तोड़ नहीं पाया। उसका कारण सिर्फ़ एक ही है कि हम सब एकता के सूत्र में बंधे हुए हैं, कहीं ना कहीं सांस्कृतिक एकता हम सबको जोड़े हुए हैं, तभी तो हम अब आने वाले टाइम में 2080 में विश्व गुरु बनकर दिखाएँगे। तो आइए आगे देखते हैं। सही का चिन्ह आपने देख लिया है। मौखिक उत्तर है, राष्ट्रीयता का आवश्यक उपकरण क्या है? देश। सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस पेज पर मिल जाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने प्रश्न आपका, विदेशी शासकों ने भारत को खंडित करने के लिए क्या क्या किया? यानी कि विदेशी शासकों ने तो अपनी सारी कोशिशें की, लेकिन हमारे देश को तोड़ नहीं पाए। तो उन्होंने क्या क्या किया, हम इसका उत्तर देंगे। हिंदू, मुसलमान, वर्ण, स्वर्ण, ईसाई, जैन के भेद खड़े किए, हमारी इकाई को तोड़ने की कोशिश की, भाषा के नाम पे लड़ाई मचाई, आपसी झगड़े, भेदभाव, ताकि हमारी शक्ति कमजोर पड़ जाए और हम लोग यानी कि विदेशी शासक हम पर राज्य कर सके, पर ऐसा हो नहीं पाया। प्राचीन काल में राजसूय अश्वमेध यज्ञ किस लिए किए जाते थे बच्चों? वो इसलिए किए जाते थे ताकि सार्वभौम राज्य की स्थापना हो सके। सार्वभौम राज्य मैंने आपको बताया ही है जब आप चैप्टर को पढ़ रहे थे, यानी कि समस्त पृथ्वी एक है। ओके, भारत में सभी धर्म किसमें विश्वास करते हैं? अनेकता में एकता। भारत की सात पुरियाँ कौन कौन सी हैं? अयोध्या, मथुरा, माया, हरिद्वार, काशी, कांची, अवंतिका, द्वारावती, ये सात पुरियाँ पवित्र भी हैं और मोक्ष दिलाने वाली हैं। भारत की सभी भाषाओं का उद्गम कहाँ से हुआ? उदय कहाँ से हुआ? संस्कृत से हुआ। चलिए दीर्घ उत्तरीय आय देश और समाज में भेद अभेद में से किसे अधिक विस्तार देने की आवश्यकता है? तो यहाँ पर बताया गया है कि आज हमारे देश में भेदों को ज़्यादा विस्तार दे दिया गया, जिससे हमारे देश में फूट पड़े। फूट पड़ेगी तो लोग अपने आप आपस में मारकाट करना शुरू हो जाएँगे, लेकिन देश की उन्नति और एकता के लिए भेदों को नहीं बल्कि अभेदों को अधिक विस्तार देना चाहिए। भारतीय संस्कृति की विशेषता क्या है? हम सब एक हैं, मिलजुल कर रहते हैं। भाषाएँ भले ही एक हैं, रहने का तरीका भले ही एक है, उठने बैठने का तरीका भले ही एक है, लेकिन हम सब एकता के सूत्र में आज भी बंधे हुए हैं। तो आप अपनी भाषा में भी लिख सकते हैं। प्राचीन काल में भारतीय धर्म साहित्य ने राष्ट्र को एकता के सूत्र में कैसे बांधा? तो राष्ट्र को एकता के सूत्र में बांधने का तरीका क्या था उनका? उनका तरीका था, उन्होंने धर्म साहित्य इनके ज़रिए राष्ट्रीय एकता का पाठ पढ़ाना शुरू किया। यानी कि सब धर्मों के काव्य ग्रंथ अलग अलग हैं, लेकिन उन काव्य ग्रंथों की प्रेरणा स्रोत सिर्फ़ एक है कि भारतीय लोग एक बने रहें। भारतीय सांस्कृतिक एकता में स्वामी शंकराचार्य का क्या योगदान रहा था? तो स्वामी शंकराचार्य ने अलग अलग मठ चारों दिशाओं में स्थापित किए थे। फिर उन मठों को आपको याद करना है और बताना है ये सारे मठ भारतीय एकता के परिचायक चिन्ह हैं। पाठ के आधार पर निम्नलिखित रिक्त स्थान पूरे करने हैं तो देश राष्ट्रीयता का एक आवश्यक उपकरण है। भेदों को अस्तित्व से इंकार करना मूर्खता होगी। रसखान के स्वयं सचमुच रस की खान है। उत्तर भारत की प्राय सभी भाषाएँ संस्कृत से निकली हैं। हमारा एक जातीय व्यक्तित्व है। उत्तर भारत की सभी भाषाएँ संस्कृत से निकली हैं। अमेरिका में कई भाषाएँ बोली जाती हैं। गलत। सभी देशों में जाति, भाषा और धर्म की समानता है। गलत। राजनीति का संबंध भौतिक सुख सुविधाओं से है। सही। पारसियों और हिंदुओं में अग्नि की पूजा नहीं होती। गलत। उर्दू और हिंदी भाषा में समानता है। गलत। पाठांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं तो मैंने उत्तर तो नहीं लिखे, बस मैंने आपको क, ख और ग लिखकर मार्क करके दे दिया है। आगे देखते हैं। लैंग्वेज एंड ग्रामर, मुहावरा और उनका अर्थ। तो आप क, ख, ग के उत्तर देख लीजिए, आगे मुहावरों के अर्थ और वाक्य भी देखते हैं। उल्लू सीधा करना तो स्वार्थ पूरा करना। वाक्य प्रयोग आपको नीचे दे दिया गया है, आप वाक्य प्रयोग देख सकते हैं। गागर में सागर भरना, बड़ी बात को थोड़े में कहना, उंगली उठाना, दोष देना, काया पलट होना, बिल्कुल बदल जाना, पर निकल आना, नियंत्रण से बाहर होना। तो वाक्य प्रयोग नीचे है, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग भी अपना वाक्य बना सकते हैं।
ज्ञान इंद्रियों को यदि ज्ञान प्लस इंद्रियाँ लिखा जाए तो नीचे लिखे शब्दों को कैसे लिखा जाएगा? तो मैंने भी सबको लिखकर दिखा दिया, रत्नाकर, रतन प्लस आकर, विद्यार्थी विद्या प्लस अर्थी, इसी प्रकार बाकी सारे शब्द। संधि युक्त शब्दों को रेखांकित करना है। मूलोच्छेद को रेखांकित किया हुआ है, मदांत को मैंने कर दिया है, मद प्लस अंध। चुने हुए अश्वारोही, अश्व प्लस आरोही, ओके। उसके बाद लाक्षणिक, उसके बाद योजनानुसार। प्रत्यय युक्त शब्दों को रेखांकित करना है, विश्वसनीय तो अन्य प्रत्यय लगा हुआ है विश्वसनीय में, जनता में जन प्लस ता प्रत्यय लगा हुआ है, विस्मरणीय अन्य प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है, आंतरिक में अंतर प्लस इक प्रत्यय लगा हुआ है, सौभाग्यशाली में सौभाग्य प्लस शाली प्रत्यय लगा हुआ है, ओके, अंडरलाइन कर दिए है मैंने। पांचवा है वाक्यांशों के लिए एक शब्द जो प्राप्त ना हो सके अप्राप्य, बाकी सारे शब्दों के सामने आपको लिखकर दे दिए। मूल्य आधारित प्रश्न यानी कि वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है। भारतवर्ष में अनेकता में एकता कैसे प्रतीत होती है? तो हमारा पूरा भारत ही विश्व में अलग पहचान रखता है। एकता शब्द स्वयं यह प्रकट करता है कि भारत में जाति, रंग, रूप, वेशभूषा अलग होने के बावजूद हम सब एक सूत्र में बंधे हुए हैं। जिस प्रकार अनेक वाद्य यंत्र मिलकर संगीत की एक लय, एक गति, एक लक्ष्य, एक भाव बना देते हैं, वैसे भारतीय भी अनेक विभिन्नताएँ होते हुए भी एक ही हैं। तो I hope ये चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा बेटा। थोड़ा सा टाइम लगेगा, दो तीन बार वीडियो को सुनेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। बाकी क्वेश्चन आंसर ध्यान से याद कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ। बाकी रहा आपका चैप्टर 15 जलियांवाला बाग में बसंत, तो अच्छे से जलियांवाला बाग में बसंत चैप्टर आपको समझाया जाएगा। 16 चैप्टर अच्छे से कराया जाएगा, क्या निराश हुआ जाए। यहीं पर निराली हिंदी पाठ्यपुस्तक हो जाएगी कंप्लीट। Good bye.